कुछ राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है कि नॉर्थ इंडिया में राम मंदिर की एक लहर है जिससे BJP को फ़ायदा हो सकता है। आपको क्या लगता है कि कांग्रेस और इंडिया ब्लॉक इससे कैसे डील करेगी?
एक तो कांग्रेस को इससे डील करने की क्या ज़रूरत है? राम जी की अगर लहर है देश में तो ये कोई बुरी बात तो है नहीं। बुरा तब होता जब Nathuram की लहर होती, समझ रहे हैं? पहले ये तय कर लीजिए कि राम की लहर है कि Nathuram की लहर है, पहले ये तय करना है। मुझे लगता है कि BJP जिसको प्रचारित कर रही है ना, उसमें BJP का कोई रोल नहीं है। राम जी त्रेता युग में हुए थे, BJP 1980 में बनी है, और BJP ये चाह रही है कि इस देश के राम के जो मानने वाले लोग हैं ना, उनको कैसे ठगा जाए। मतलब नाम लिया जाए न, राम जी का और काम किया जाए Nathuram का। ये जो खेल है, इस खेल से BJP को फायदा है और हमको लगता है कि ये इस देश की संस्कृति, इतिहास और आने वाली पीढ़ी के भविष्य के खिलाफ है। खिलाफ इसलिए है कि अगर हम राम जी की संकल्पना को इस देश में देखें तो बहुत रचे बसे हैं, इंसानों के नाम हैं उनके नाम पर, जगह का नाम है उनके नाम पर। और संस्कृति में देश के अलग-अलग हिस्सों में जब आप घूम करके देखेंगे तो किसी ना स्थान पे जो है ना रिड्यूस्ड उनको नहीं किया जा सकता है। मतलब ये नहीं कि एक स्थान पे उनको रिड्यूस कर दिया जाए। जैसे दूसरे धर्मों में ये है कि कोई स्थान जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट होता है, हिंदू धर्म में सब स्थान इम्पोर्टेंट होता है और सब भगवान इम्पोर्टेंट होते हैं। राम जी भी उतने ही इम्पोर्टेंट हैं, शिव जी भी उतने ही इम्पोर्टेंट हैं, विष्णु जी भी उतने ही इम्पोर्टेंट हैं, ब्रह्मा जी भी उतने ही इम्पोर्टेंट हैं। इसीलिए हिंदू धर्म जो है दुनिया के और दूसरे धर्मों से अलग है। हुआ यह है कि इस देश में जो हिंदू धर्म को मानने वाले लोग हैं, एक्चुअली उनके साथ जो है छलावा किया जा रहा है। एक्चुअली उनके साथ जो है अपने राजनीतिक लाभ के लिए उस धर्म की जो विराटता है, उसका जो विस्तार है, उसको रिड्यूस करने की कोशिश की जा रही है। और राम जी की संकल्पना में कहीं भी किसी और से नफरत की कोई जगह नहीं है। तभी तो जब रावण का वध हुआ तो राम जी लक्ष्मण को बोले कि जाओ कुछ सीख लो। बहुत ज्ञानी आदमी था वो, बहुत विद्वान आदमी था, बहुत बड़ा तपस्वी था वो। वो इतना बड़ा तपस्वी था कि भगवान शिव को जो है उसने प्रसन्न कर दिया। लक्ष्मण जी सीखने के लिए गए, लक्ष्मण जी जाकर के उसके सर के पास खड़े हो गए, तो जो है बेचारा आंख जो है अपना आंख ऐसे बंद कर लिया। लौट करके आए लक्ष्मण जी और राम जी को कहा कि वो तो कुछ बोला ही नहीं। तो राम जी ने कहा कि वो बोला, तुम सीख नहीं पाए। किसी से कुछ सीखना हो तो चरण के पास खड़ा होना चाहिए। पूरा का पूरा रामायण जो है, उसकी जो कहानियाँ हैं, उसमें समाज की स्थिति, उसकी समस्याएं, उसका निराकरण और जीवन जीने का एक आधार, नैतिक क्या है, अनैतिक क्या है, इसका जो है वर्णन किया गया है। और एक बात और आपको बता दूं, राम, रामायण और लोगों के जीवन में रचा बसा यह संकल्पना, उसका कोई एक रूप नहीं है, बहुरूप है। अगर आप रामायण की ही बात करेंगे तो कम से कम तो दो रामायण के बारे में सब जानते हैं, तुलसीदास जी के रामायण रामचरितमानस के बारे में और वाल्मीकि जी के रामायण के बारे में, और दोनों में बहुत सारे प्रसंग और कहानियाँ जो हैं वो अलग-अलग हैं। इसके अलावे भी सैकड़ों रामायण हैं इस देश में। खास करके फोक ट्रेडिशन में अगर हम जा कर के देखें तो वहाँ पे अलग-अलग कहानी है, लेकिन राम जी के ही नाम से है। तो राम जी के नाम से इस देश की संस्कृति और इतिहास जो है वो जुड़ा हुआ है। इसमें चिंताजनक बात सिर्फ ये है कि नाम राम जी का लेकर के Nathuram की जो सांप्रदायिकता है, जो बंटवारा है, पहचान के नाम पे समाज को बांटने की, लड़ाने की जो राजनीतिक चाल है, ये खतरनाक है। और इस राजनीतिक चाल को हम समझ रहे हैं। राम जी के लहर से कोई दिक्कत नहीं है। राम का नाम त्रेता युग से चलता आ रहा है, BJP के पैदा होने के पहले से चलता आ रहा है, और BJP जब समाप्त हो जाएगी तब भी इस देश के संस्कृति और इतिहास के साथ चलता रहेगा।